तो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम इस्माइल और आप देख रहे हैं Syed Experiments। तो भाई आज की वीडियो में हम करने वाले हैं अपनी साइकिल के साथ बहुत ही धांसू एक्सपेरिमेंट। तो video achi Lage तो लाइक करो और चैनल को subscribe कर दो जल्दी से। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस आ गए हम अपने टेबल पे। तो मेरे हाथ में आप एक एलईडी देख रहे हो, ये 3.5 छोटी वाली एलईडी है, ठीक है ना, घबराना नहीं है। तो इसी एलईडी को यूज़ करें और इसके पीछे एक स्प्रिंग लगा हुआ है। तो इस स्प्रिंग की जगह आप कोई सा भी स्प्रिंग यूज़ कर सकते हो। अगर आप वो हिलने, जब, जब भी टायर हिलेगा तब, तब लाइट चले, वैसा बनाना चाहते हो तो आप किसी भी बाल पॉइंट से स्प्रिंग निकाल सकते हो। वैसे ये मुझे इसके साथ लगा लगाया मिला है। और ये मैंने लिए हैं दो सेल, ये आम घड़ियों में जो लगते हैं वही सेल है। तो वैसे मैं कहूँगा कि आप ये सेल ना यूज़ करो, आप बैटरी ही यूज़ करो, क्योंकि ये जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। बैटरी टायर में, साइकिल के टायर में आराम से आ जाती है, इतना कोई पता नहीं चलता किसी को। तो आप देख सकते हो मैंने इन दोनों सेलों को आपस में जोड़ दिया है, तो ये डेढ़ डेढ़ तीन वोल्ट बन गए होंगे आराम से। तो इससे हमारा इशारा चल जाएगा। मैंने क्योंकि ज़्यादा लॉन्ग टाइम नहीं चलाना है, अगर आप लॉन्ग टाइम चलाना चाहते हैं तो बैटरी यूज़ करें। तो अब आगे चलते हैं। तो पहले मैं अपना पिटारा दिखाता हूँ आपको। तो ये देखते हो मेरा, देख सकते हो मेरा जादुई पिटारा। इसके अंदर से निकालते हैं हम एक बटन। तो ये बटन मैं यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि देखो दिन के वक्त मैं लाइट को चलाना नहीं चाहता, मैं उसे बंद करना चाहता हूँ। तो मैं इस बटन की मदद से बंद कर सकता हूँ, मेरी मर्ज़ी है। तो मैं पहले इसे कनेक्शन कर लेता हूँ आराम से। पहले इसकी एक साइड में तार डालो। वैसे मैं अगर चाहूँ तो इनकी डबलिंग भी कर सकता हूँ, यानी कि चलो चलो वो बात नहीं। तो अब मैं इसके कनेक्शन हो गए हैं और आप देख सकते हो एकदम हैवी सा हो गया। तो मैंने इशारा भी इसके साथ अब कनेक्ट करना है, तो मैं कनेक्ट कर देता हूँ इसे। और अगर तब तक चैनल को जाके subscribe कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो पूरी देखते रहो यार। और एंड में इसके रिजल्ट ज़रूर देखना, वो काम आएंगे। तो अब देख सकते हो इसमें एलईडी को चलाने के लिए एलईडी का हम ग्लूगन के अंदर लगाएंगे। ग्लूगन का एक पीस मैंने कट कर लिया थोड़ा सा। तो पहले अब इसे गर्म कर लेते हैं और फिर इसे इसके अंदर लगा देते हैं। तो गर्म कर लिया है और लगा भी लिया है। तो अब मैं आपको चला के दिखा रहा हूँ। तो ये देख सकते हो क्या ओपी चल रही है लाइट। हाँ अभी थोड़ी सी अजीब लग रही होगी, लेकिन अब हम चलते हैं साइकिल पे। तो साइकिल पे मैं आ गया हूँ। अब मैं बताता हूँ कि इसे लगाना कहाँ पे है। तो पहले तो सेल को कहीं पे भी बीच में अटैच कर देंगे। बीच में ही अटैच करना है, बाहर या साइड साइडों पे नहीं करना, क्योंकि अगर हल्की सी ब्रेक से भी टच होगी तो काम ख़राब हो सकता है। तो ग्लूगन से ही अटैच करेंगे। हाँ पहले ध्यान रखना कि साइकिल की वो जगह है वहाँ से मिट्टी हटा लो सारी, क्योंकि ग्लूगन मिट्टी पे लगी तो फिर उतर जाती है। तो देख सकते हो ये उतर गई है अभी, अभी मैं दोबारा लगा रहा हूँ इसे। तो अब वो लग गई है, मैंने बटन भी इसको फिक्स कर दिया है बीच में बिल्कुल, देख सकते हो आप लोग, ताकि बटन अड़े ना, बटन का क्योंकि मुंह लंबा है तो वो अड़ सकता है। तो अब ये जो है इसे मैं लगाऊंगा इस तार के साथ ऐसे। और, और ये एक जो इसकी तार, एक, एक जो ता, तार है सेल की, वो मैंने वैसी ही रॉड के साथ लपेट दी है साइकिल के, ये जो रॉड लगे हुए हैं। और मैं चाहता भी नहीं हूँ कि ये अटके ब्रेक के साथ, इसलिए ऐसा काम किया है।
तो रॉड मैंने रॉड सेलो की एक तार मैंने रॉड के साथ लगा दी है और दूसरी तार मैंने अपनी एलईडी के साथ लगाई हुई है, बटन के साथ चल के आ रही है। अब एक जो तार है, अब वो दो तारों ने मिलना है। तो देखो मैंने इसे कनेक्ट कर दिया है, ऐसे ग्लूगन के ज़रिए ही किया है। तो अब मैं आपको दिखा सकूँ अगर, तो ये रहा स्प्रिंग। स्प्रिंग जैसे ही मिलेगा उस तार से घूमने से, तो ये लाइट चलने लग पड़ेगी। और जैसे ही हम टायर चलाना बंद करेंगे तो ये लाइट बंद हो जाएगी। है ना एक सिंपल सा फंडा। और जब चाहे बटन बंद कर दो, नहीं चलाना हो कोई बात नहीं। तो अब चलते हैं इनके इससे आगे। तो देख सकते हो सारा काम एकदम सेफ़ है यार, कोई पुट्ठा काम नहीं है। मैं जूम करके फिर भी दिखा देता हूँ, कोई टेंशन टूंशन ना हो। तो ये देख सकते हो बिल्कुल करीब लगे हुए हैं, यानी अभी अटैच नहीं है, हल्का सा भी चलाएंगे तो ये चलना शुरू हो जाएगी। लेकिन मैं आपको कहूँगा कि आप ऐसा ना करो, आप इन्हें डायरेक्ट ही लगा दो, स्प्रिंग वाला चक्कर ना करो, ठीक है। जब चाहिए बटन से ऑन कर दी, चल पड़े। क्योंकि इससे ना लाइटें पूरी नहीं चल पाएंगी, क्योंकि ये किसी और मकसद के लिए होता है। तो आप देख सकते हो ये शेप टेस्टिंग कर रहा है, तो देख सकते हो। तो आप ये देख सकते हो अभी ये दोनों लाइटें नहीं चल रही हैं हमारी, सिर्फ ये रेड और पर्पल किस्म का पर्पल किस्म का रंग आ रहा है। अभी शेप चला भी आहिस्ता रहा है, मैं वीडियो फास्ट फॉरवर्ड भी की हुई है। अब मैंने किया क्या है कि अब मैंने दोनों दोनों को इकट्ठे चलाया है, यानी कि मैंने स्प्रिंग को एक दफ़ा हटा दिया है, तार को डायरेक्ट स्प्रिंग के साथ अटैच कर दिया है। तो देख सकते हो असल में अगर हम चलाएं ऐसे तो फिर ये ऐसे ही चलेंगे। और डिज़ाइन इनके देखो क्या ओपी किस्म के डिज़ाइन। और आप ऐसे ही कर लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसका पार्ट टू भी आएगा और उसके अंदर हम एक अलग सा डिज़ाइन बनाएंगे। तो video achi Lage तो लाइक करो, चैनल को subscribe करो। तो अल्लाह हाफ़िज़।